ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन दो दिवसीय भारत दौरे पर हैं। पीएम जॉनसन शुक्रवार सुबह राष्ट्रपति भवन पहुंचे। इस दौरान PM MODI ने उनका जोरदार स्वागत किया। इसके बाद ब्रिटिश पीएम ने पत्रकारों से कहा कि शानदार स्वागत के लिए धन्यवाद। मुझे नहीं लगता कि चीजें हमारे बीच कभी उतनी मजबूत या अच्छी रही हैं जितनी फिलहाल अभी हैं। इसके बाद जॉनसन ने राजघाट पर पुष्पांजलि अर्पित की और महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दी। बताया जा रहा है कि दोनों प्रधानमंत्रियों के बीच रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध को लेकर भी बातचीत की संभावना है। बता दें, रूस और यूक्रेन के बीच जो लगातार जंग चल रही है उसको लेकर पीएम बोरिस जॉनसन ने आज भारत के दो दिवसीय दौरे पर हैं और इस दौरान उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी से बातचीत भी की और बताया जा रहा है रूस यूक्रेन को लेकर वो इस पर बातचीत कर सकते हैं। गुरु श्री तेग बहादुर के 400वें प्रकाश पर्व पर गुरुवार को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के ऐतिहासिक लाल किले से भाषण दिया। ये आजाद भारत के इकलौते प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने सूर्य अस्त होने के बाद लाल किले से देश को संबोधित किया। बता दें कि इस किले से मुगल शासक औरंगजेब ने 1675 में गुरु तेग बहादुर को फांसी देने का हुक्म सुनाया था और इसी कारण से 400वां प्रकाश पर्व के लिए लाल किले को आयोजन स्थल के रूप में चुना गया है। कहा जाता है कि गुरु तेग बहादुर का को ये नाम उनके पिता ने दिया था, जिसका अर्थ है तलवार का धनी। मुगलों के हमलों का जवाब देते हुए मात्र 14 साल के बालक ने जो बहादुरी दिखाई, PM MODI के संबोधन को लेकर व्यापक तैयारियां की गई थी और PM MODI ने इसके बाद संबोधित भी किया।
और ये लाल किला भी गवाह है कि औरंगजेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने भले ही अनेकों सिरों को धड़ से अलग करा, लेकिन हमारी आस्था को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका। गुरु तेग बहादुर जी के बलिदान ने भारत की अनेकों पीढ़ियों को अपनी संस्कृति की मर्यादा की रक्षा के लिए, उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दी है। बड़ी-बड़ी सत्ताएं मिट गई, बड़े-बड़े तूफान शांत हो गए, लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जम्मू आगमन से दो दिन पहले जम्मू के सुजवा इलाके में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ शुरू हो चुकी है। इस मुठभेड़ में जैश ए मोहम्मद आतंकी संगठन के दो आतंकी ढेर कर दिए गए और साथ ही साथ एक जवान के शहीद होने की भी खबर सामने आई है, जबकि छह जवान घायल हो गए हैं। घायल जवानों का अस्पताल में इलाज जारी है। जानकारी के मुताबिक शुक्रवार सुबह आतंकियों ने चट्ठा कैंप के समीप सीआईएसएफ की बस पर अचानक ग्रेनेड से हमला कर दिया था। बस में 15 सीआईएसएफ के जवान सवार थे। इस हमले के तुरंत बाद दोनों आतंकी छिप गए। इस हमले के बाद आतंकियों के साथ सुरक्षा बलों की मुठभेड़ शुरू हो गई और पाँच घंटों के अंदर दोनों को ढेर कर दिया गया। कांग्रेस और चुनाव रणनीतिकार प्रशांत किशोर के बीच संगठन को मजबूत बनाने और रणनीति को लेकर चर्चा अंतिम दौर में है। पार्टी प्रशांत किशोर की चुनावी कार्य योजना को लेकर गंभीर है। यह तय है कि प्रशांत जल्द कांग्रेस का हाथ थाम सकते हैं, क्योंकि छह महीने के भीतर ही गुजरात और हिमाचल प्रदेश के चुनाव है। पार्टी के चुनाव रणनीतिकार के तौर पर प्रशांत किशोर की पहली परीक्षा गुजरात में ही होगी। अब देखना यह होगा कि इसमें उनका परिणाम कैसा निकलता है। वहीं बता दें, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान एक बार फिर भारत की तारीफ में पुल बाँध रही हैं। रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध को लेकर पश्चिमी देशों ने रूस पर कई प्रतिबंध लगाए हैं, लेकिन भारत ने रूस से तेल का आयात जारी रखा है, जिसको लेकर इमरान खान ने कहा कि भारत ने यह फैसला देश के लोगों की बेहतरी के लिए किया गया है। दरअसल लाहौर में एक जनसभा में बोलते हुए इमरान खान ने कहा कि भारत अमेरिका का रणनीति साझेदार है, लेकिन वो रूस से तेल आयात कर रहा है। भारत ने साफ कहा है कि उसका फैसला उनके लोगों की बेहतरी पर ही आधारित है, लेकिन हमारी विदेश नीति के लिए अन्य लोगों के लिए हित भी उनका जरूरी है। श्रीलंका के रामबुकाना में कर्फ्यू खत्म कर दिया गया है, लेकिन सरकार ने एहतियाती तौर पर सेना के जवानों को वहाँ तैनात किया है। इस बीच इलाके के शीर्ष पुलिस अधिकारियों का तबादला भी कर दिया गया है। इसके साथ ही मानवाधिकार आयोग ने कई पुलिस अधिकारियों से पूछताछ के लिए समन भी जारी कर दिया है। देश में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। बीते 24 घंटे में कोरोना के दो नए मामले सामने आए हैं। गुरुवार के मुकाबले कोरोना के आज फिर मामले बढ़ गए हैं। वहीं ये लगातार तीसरा दिन है जब देश में 2000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। इससे पहले 2380 मामले सामने आए थे, जो कि अब बढ़कर काफी ज्यादा हो गई हैं।
बता दें कि लगातार कोरोना में, कोरोना के मामलों में जो वृद्धि हो रही है, इसको लेकर पूरा भारत चिंतित है, क्योंकि कोरोना ने एक बार फिर से तूल पकड़ ली है। कोरोना के एक्सईई वेरिएंट ने पूरे भारत में तबाही मचा दी है, जिसको देखते हुए अब बताया ये जा रहा है कि 2000 से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। बिजनौर में एसपी ने कानून व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए थाने अचानक निरीक्षण कर चौकी प्रभारियों को आवश्यक दिशा निर्देश जारी कर दिए। एसपी डॉक्टर धर्मवीर सिंह ने कहा, थाना अफजलगढ़ का निरीक्षण करते हुए थाना प्रभारी निरीक्षक को पुलिस टीम को सतर्कता बरतने, लोगों की सुरक्षा करने और अपराधियों पर कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। बता दें, प्रशासन की तरफ से ये बड़ी कार्रवाई की गई है।
निरीक्षण किया गया, परिसर का भ्रमण किया गया। यहाँ की थाने की सजावट, रख रखाव आमतौर पर ठीक है, लेकिन गाड़ियों की जो नीलामी आज हुई है, कुछ और गाड़ियाँ रह गई हैं, जो लकड़ी से संबंधित जो तमाम माल है, वन अधिनियम से संबंधित, उसको निस्तारण के लिए बताया गया। और जो बिल्डिंग पुरानी हो गई है, कंडम हो गई है, उसके लिए पत्रावली चालू करा करके कार्रवाई करने के लिए बताया गया। यहाँ के कर्मचारियों से वार्ता की गई। फुट पेट्रोलिंग मिशन शक्ति को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ से कर्मचारी और थाना।
वहीं अगली खबर मेरठ से है, जहां रेलवे ट्रैक के पास खड़े होकर खाने पीने के दौरान ट्रेन की चपेट में आने से एक वृद्ध की मौत हो गई। वहीं आसपास के लोगों ने आनन फानन में एंबुलेंस और पुलिस को सूचना दी, लेकिन एंबुलेंस के समय पर नहीं पहुंचने के कारण उस वृद्ध की मौत हो गई, जिससे लोगों ने घायल को निजी अस्पताल में भर्ती तो करवाया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। बता दें कि यह पूरा मामला मेरठ के थाना लिसाड़ी गेट क्षेत्र के नूर नगर हॉल्ट का है।
सर घटना ये थी हमारे जो चाचा जी हैं उनके लड़के की सगाई समारोह था आज। उस सगाई समारोह में वो आए हुए थे गेस्ट। और गेस्ट आए हुए थे तो उधर जिधर ये घटना हुई है उस घटना के उधर ही उनका एक प्लॉट है जिस प्लॉट में वो बैठे हुए थे बातचीत कर रहे थे और कुछ खाना पीना चल रहा था। तो वो घूमने के लिए जैसे ही पटरी के पास हो गए तो वो घटना घटित हो गई। इस घटना में उनकी अब डेथ हो गई। ये घटना थी हाँ।
हो गई?
हाँ वो अभी फ़ोन किया है ना ना होगी। मनोज के पास अभी फ़ोन किया था। केएमसी हॉस्पिटल में है।
किस तरीके से जब वो घायल होते सबसे ज़्यादा।